नमस्कार दोस्तो आज हम करने जा रहे हैं कमपेरिजन मीटेक हेलियो P65 का विद स्नैपड्राइगन 675 जो की बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और पॉपलर चिपसेट है और बेटर अंडरस्टेंडिंग के लिए दोस्तो हम इसका कमपेरिजन 660 के साथ भी करेंगे तो दोस्तो जो स्नापड्राइगन 675 और 660 हे दोनों ही काफी पॉपलर चिपसेट है अपनी के और जो स्नैपड्राइगन 675 है यह आपको अपर मीडरेंज के के अंदर जो फोन अंन्वे देखने को मिलता है और स्नापड्राइगन 660 जो आज की डेट के जो lower end of the spectrum है जो mid range के phone है वहाँ आपको देखने को मिलता है दोस्तो तो दोस्तो comparison शुरू करते हैं के CPU architecture से तो snapdragon 660 के अंदर आपको cryo 260 architecture है वो देखने के मुलता है यह octa core chipset है 14 nmk technology पर बना हुआ है इसके 4 cores हैं kotex a73 के जो की run करते हैं up to 2.2 GHz और 4 ही a53 cores हैं जो की run करते हैं up to 1.8 GHz तो kotex a73 और kotex a53 थोड़ा outdated आज की date में हो चुके हैं आम के यह जो architecture है तो इसलिए इसकी performance उतनी ज़्यादा आपको अच्छी नहीं मिलने वाली है और वहीं दोस्तों अगर मैं बात करूँ snapdragon 675 की तो इसके अंदर cryo 460 CPU आता है तो दोस्तों इसका भी octa core architecture है इसमें 2 kotex a76 core मिलेंगी जो की run करते हैं up to 2 GHz और 6 kotex a53 cores हैं जो की run करते हैं up to 1.8 GHz तो यह 11 NM की technology का processor है और काफी बहतरीन processor है काफी fast इसकी जो performance है दोस्तों और दोस्तों अगर अब मैं बात करूँ helio P65 की तो यह भी octa core chipset है जो की 12 NM की technology पे बना हुआ है यह 2 plus 6 का octa core जो architecture उसे follow करता है जिसमें 2 kotex a75 cores होंगी जो run करेंगी up to 2 GHz और 6 kotex a55 cores होंगी जो की run करते हैं up to 1.8 GHz तो दोस्तों अगर मैं CPU की बात करूँ तो helio P65 Snapdragon 660 से तो काफी बहतर है और जो 675 है दोस्तों उसके काफी नजदीक आ जाती है इसकी performance और दोस्तों अगर camera support की बात करें तो snapdragon 675 और snapdragon 660 दोनों है 25 megapixel का single shooter को support करते हैं और up to 16 plus 16 megapixel का dual camera support करते हैं दोस्तों तो इनकी performance काफी decent है काफी अच्छी है दोस्तों और वहीं अगर helio P65 की बात करूँ तो इसके जो single camera support है वो 48 megapixel की है और 16 plus 16 megapixel का dual camera support है तो in terms of camera capabilities यह P65 definitely much ahead है of snapdragon 675 और snapdragon 660 इसका एक और भी reason है दोस्तों की जो AI performance है helio P65 की यह दोनों ही chipset जो है snapdragon 675 और 660 दोनों से about 30 to 40% बहतर है दोस्तों next अगर GPU की बात करें तो snapdragon 660 के अंदर आपको मिलता है Adreno 512 GPU जो की run करता अप to 850 MHz तो इसकी जो performance है काफी decent थी अपने time में लेकिन अगर मैं G65 की बात करूँ दोस्तों तो इसके अंदर आपको Mali G52 series का GPU मिलेगा जो की run करता है up to 820 MHz तो यह काफी powerful एक GPU है दोस्तों G52 series जो Mali की है काफी powerful है और यह Adreno 612 को कड़ी टकर दे सकता है दोस्तों तो इसके अभी benchmark score हमें नहीं मालूम है लेकिन expected यही है कि यह Adreno 612 को कड़ टकर देने वाला है दोस्तों अगर Snapdragon 660 की बात करूँ तो यह अपनी category के अंदर इस price point में इसकी जो performance है वो decent performance है कोई outstanding performance में नहीं कहूंगा लेकिन with the launch of Snapdragon 675 दोस्तों Snapdragon ने mid range category के अंदर धमाल मचा दी थी काफी powerful एक CPU था यह और वहीं दोस्तों अगर Helio P65 के मैं बात करता हूँ तो यह Snapdragon 660 से तो बहुत ही आगया है और very close to have Snapdragon 675 के जो CPU performance है वो 675 की better है दोस्तों लेकिन अगर आपको AI capabilities और camera की requirement है तो Helio P65 is a decent chipset और इसकी performance भी काफी अच्छी होने वाली है दोस्तों Thank you guys for watching the video वीडियो अच्छा लगा तो like बटन दबाईए और subscribe करिए हमारे YouTube चैनल पे और साथ ही दबाईए bell बटन ताकि latest news और reviews सबसे पहले आपको मिल सकें Thank you guys for watching the video धन्यवाद